नमस्कार दोस्तों आज की कहानी है अरेंज मेरेज वाई लव स्टोरी तो चले शूरू करते है अभी यह अरेंज मेरेज बोले तो पूनम और अक्षई दोनों ही अंजान होंगे बराबर? दोनों ही अंजान थे उनकी शादी दोनों के परिवार वालों ने मिलकर पक्की की दोनों ही मिडिल क्लास परिवार से थे अभी अरेंज मेरेज है तो देखने दिखाने की प्रोसेस तो होगी ही 15 अक्टूबर की यह बात है अक्षई और उसके माँ पापा के साथ पूनम को देखने आये थे पूनम एक काफी सुन्दर लड़की थी अक्षई को वो पहली नजर में ही बहुत पसंद आई उसने पूनम को रिष्टे के लिए हा कहा और पूनम से भी पूछा तुम्हारा क्या निर्नए है क्योंकि तुम्हारा निर्नए ज्यादा महत्वपूर्ण है पूनम ने भी तुरंथ हा कह दिया और बाद में दोनों की शादी की तारीक पक्की की गई बहुत धूम धड़ाके के साथ दोनों की शादी कर दी गई उनकी शादी अक्षय के घर पर हुई अक्षय का घर शहर के एक बीच के घरों जीतन था शादी की सारी विधी खत्म हुई बाद में दोनों अपने रूम में फ्रेश होकर अपने कपड़े बदल कराते हैं दोनों की वो शादी की पहली रात थी अक्षय धीरे से पूनम को आवाज देते हुए बोलता है आज से हमारी नई जिंदगी की शुरुआत है ऐसा बोलकर पूनम को गले लगाने की कोशिश करता है पर पूनम उस पर चिलाती है और बोलती है तुम मुझे जरा भी पसंद नहीं हो और मैं तुमसे प्यार भी नहीं करती इसलिए मेरी तरफ से तुम कोई भी उम्मीद मत करना अक्षय उसकी बाते सुनकर हैरान हो गया पर हिम्मत करके उसने पूनम को पूछा पूनम अगर ऐसा ही था तो तुमने मुझसे शादी क्यूं की? मैंने तुम्हारे साथ जबरदस्ती नहीं की थी मैंने पूछा भी था तुम्हें फिर तभी क्यूं नहीं कहा मुझे? इस बात पर पूनम बोली मुझे कुछ मत पूछो 2-3 महीने एड़्जेस्ट करो और उसके बाद हम डिवोज लेकर अलग हो जाएंगे ये सुनकर अक्षय को धक्का लगा उसने पूनम को समझाने की बहुत कोशिश की पर उसने अक्षय की कोई भी बात नहीं सुनी और वो उसके निर्णय पर डटी रही अक्षय उसे बोला ठीक है तुम्हें यही ठीक लगता है तो यही करेंगे पर मेरी एक बात मानोगी क्या? पूनम बोलती है क्या? अक्षय बोलता है अनकी एक छोटी सी मदद करोगी जब तक माँ पापा यहां है तब तक तुम यही पर रहोगी? एक बार वो गाव चले गए तो फिर सब तुम्हारे मुताबिक होगा वो भी तयार हो गई इस बात पर और दोनों सो गए हर रोज का दिखावा उनका चालू था माँ पापा के सामने पती पतनी की तरह रहना उनको समझ में नहीं आए इसलिए उनके सामने नाटक करना ऐसे करते करते दिन खत्म होने लगे दोनों ही नौकरी करते थे फिर रोज के टाइम टेबल के अनुसार अपना अपना काम खत्म करके काम पर जाना अक्षय रोज पुनम से प्यार से बोलने का प्रयास करता था पर पुनम अक्षय को अन्देखा करती थी क्योंकि पुनम की एक ही इच्छा थी कि उसको जल्दी शादी नहीं करनी थी अरकी लोगों का मन उसे नहीं दुखाना था इसलिए वो शादी करने के लिए तयार हुई पर शादी करने के बाद भी वो फिर से अकेली रहने का विचार करती थी क्यूंकि उसे खुद की लाइफ किसी के साथ शेयर नहीं करनी थी जैसे तैसे उसके दिन धकेर रही थी अक्षय मात्र उसे हमेशा अपनी पत्नी का दर्जा देने का प्रयास कर रहा था पर पुनम कभी भी अक्षय को पती का दर्जा नहीं देती थी एक दिन फर्ष पर पानी गिरा हुआ था तब पुनम का पैर उस पर अचानक से फिसला और उसका पैर फ्राक्चर हो गया अक्षय तुरंथ उसे डॉक्टर के पास ले कर गया उसका इलाज होता है डॉक्टर कहता है पैर पर जरा सा भी जोर नहीं देना है उसकी काफी देखभाल करने के लिए बोलते है फिर क्या अक्षय उसका बहुत खयाल रखने लगा हर रोज उसके पैर की मालिश करता था उसका पैर फ्राक्चर होने के कारण उसे ठीक से खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था घर के काम और खाने की जिम्मेदारी अक्षय पर आ गई थी पर अक्षय को तो पहले से ही ये सब की आदत थी इस वजह से उसे कोई दिक्कत नहीं थी अक्षय रोज खाना खुद ही बनाया करता था उसके माँ पापा भी उसे थोड़ा घर काम में मदद करते थे रोज काम पर जाने से पहले पूनम के लिए नाश्ता और खाना बना कर खुद के हाथों से उसे नाश्ता खिलाता और फिर काम पर जाता था चाइम पर उसे फोन करके दवाई लेने के लिए याद दिलाता था काम पर से आने के बाद सबसे पहले उसके पैरों की मालिश करता था उसे थोड़ा चलने के लिए मदद करता था कोई भी काम हो उसके लिए मन से करता था फिर भी वो अक्षय को प्यार से नहीं बुलाती, उसका मन अक्षय को स्वीकारने के लिए तयार ही नहीं था, एक दिन पूनम को देखने के लिए उसकी सहेली आय, उनकी बातचीत चालू थी तब अक्षय दोनों के लिए नाश्ता बना कर लाया, फिर वो पूनम से बोला, मैं जरा मार्केट से हुआता हूँ, थोड़ा सामान लाना है, तुम दोनों को कुछ चाहिए तो बता दो, पूनम बोलती है नहीं अभी कुछ नहीं चाहिए, तुम जाकर आओ, पूनम की सहेली को अक्षय को ऐसे नाश्ता लाते देखकर धक्का लगा, उसने पूनम को पूछा पूनम धर के काम सब तुम्हारा पती ही करता है क्या? हाँ, वहीं देखते हैं, मेरा पैर फैक्चर होने के बाद से, पूनम की सहेली पूनम को बोलती है कि तुम बहुत खुश नसीब हो जो तुम्हें इतना प्यार करने वाला पती मिला, पूनम के चेहरे पर मात्र प्रश् चिनना था, तभी पूनम बोली इसमें इतना खुश नसीब होने जैसा क्या है? उसकी सहेली बोली अरे मेरा पती मुझे पूचता तक नहीं है कि कैसी हो तुम? खाना खाया की नहीं? और मेरे पती ने आज तक कभी मुझको चाय तक नहीं पिलाई? मुझे भी लगता था मेर पती भी मेरा ख्याल रखे, ज्यादा कुछ नहीं पर प्यार भरे शब्धी बोले तो बहुत होता मेरे लिए. बहुत इच्छा होती है यार पर इसके बजाए मुझे हमेशा निराशा ही मिली. बहुत मन दुखता है मेरा यार. ये सब सुनकर पूनम विचार में दूब गई उसके मन में अक्षय के प्रती प्यार जगने लगा. अक्षय का प्यार उसकी आँखों के सामने आने लगा. वो उस पर जान छिरेकता है यह उसे. अमजने लगा. अभी धीरे धीरे पूनम को भी अक्षय से प्यार होने लगा था. वो उस पर विश्वास करने लगी थी. अक तभी माँ पापा अक्षय को बोलते हैं कि अभी हमें गाव जाना चाहिए थोड़े दिन रहे कर खेती वगेरा करके आते हैं। अक्षय उनको जाने नहीं देना चाहता था और उनको डिवोस के बारे में भी बता नहीं सकता था। अक्षय सोच रहा होता है कि अभी पूनम को सब कैसे पूछे, कैसे बोलू उसके साथ, ऐसे सोचते सोचते ही सोजाता है, सुबह उठता है, तो देखता है कि पूनम बहुत जल्द बाजी में थी, वो जॉब पर जाने के लिए निकलती है, तब जाते जाते पूनम बोली कि अक अक्षय टिफिन बना कर रखा है लेकर जाना, कपडों को इस्तरी करके रख दिया है, और नाश्ता भी करके जाना, और हाँ आज घर पर जल्दी आना ये बोल कर निकल गई, अक्षय मन में ही सोचने लगा कि, जिसने आज तक एक ग्लास पानी तक दिया नहीं, आज अचानक अक्षय का मन बहुत अशान्थ हुआ हो गया, वह भी सब काम करके ओफिस के लिए निकल गया, उसके मन में बस इतना ही चालू था कि आज हमें डिवोस के बारे में बोलना है, शाम का वक्त होता है, पूनम के बताने के अनुसार अक्षय जल्दी घर आता है, पूनम ने खान बना कर सब काम निप्टा कर रखे था, घर पर आते ही उसे चाय देती है, ये सब अक्षय के लिए नई बात थी, चाय पीते पीते अक्षय धीरे से पूनम को पूछता है, पूनम तुम ठीक तो हो ना, तुमने निर्नय तो लिया ही होगा ना, मुझे छोड़कर जाने वाली हो इसलिए सब कर रही हो ना, इस पर पूनम बोलती है मैंने अपना फैसला ले लिया है, और मैं कहीं पर भी नहीं जा रही हूँ, मेरी पूरी जिंदगी में तुम्हारे साथ जीना चाहती हूँ, और जाकर अक्षय को गले लगा लेती है, वो बोलती है मैं तुम्हें छोड करके भी तुम्हारे जैसा इतना प्यार करने वाला पती मुझे मिला यही मेरी खुश नसीबी है।